नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। लातिन अमेरिका का अहम देश ब्राजील राजनीतिक परिवर्तन की तरफ अपने कदम बढ़ा चुका है। लूला जीत हासिल कर चुके हैं, पचास दशमलव नौ फीसदी वोट उनको मिल चुके हैं। उन्होंने बोल्सोनारो को हराया है और इससे पूरी दुनिया की राजनीति पर, कूटनीति पर क्या असर पड़ेगा, इस पर हम चर्चा करेंगे। प्रबीर, आपके साथ किस तरह से आप इस जीत को देखते हैं, ब्राजील की राजनीति पे इसका क्या असर पड़ेगा, क्योंकि हम सब ने देखा है कि लूला को किस तरह से चुनाव और राजनीति से दूर रखने के लिए पूरे एक बड़े तंत्र ने, जिसमें अमेरिका की, अमेरिकी की राजनीति की बहुत अहम भूमिका है, एक, उसने एक नेगेटिव रोल प्ले किया था, उसे जीतते हुए लूला यहाँ तक पहुंचे हैं।
देखिए, पहली बात तो देखें कि आज की परिस्थिति में लूला की इस जीत का क्या असर ब्राजील पे पड़ेगा। इसमें कोई दो राय नहीं कि ब्राजील एक बहुत पॉलिटिकली डिवाइडेड राष्ट्र बन चुका है और जो पहले लूला का प्रभाव था उससे हमें लग रहा था कि शायद बोल्सोनारो काफ़ी पीछे रहेगा। हमें थोड़ी सी इसमें अचरज इस बात की हुई कि सिर्फ दो ही प्रतिशत, वन पॉइंट एट परसेंट की फ़र्क दोनों में रहा, करीब दो प्रतिशत वन परसेंट मिला कि बहुत ही नैरो मार्जिन एक हिसाब से दे, देख, दे, दे, दिखाई दिया है।
जी हाँ, उनको फोर्टी नाइन पॉइंट वन फीसद दिखाई दिया है,
और ख़ास तौर से इस संदर्भ में जबकि लूला बहुत ही लोकप्रिय नेता थे, प्रेसिडेंट जब वो पद छोड़े भी तभी भी उनकी काफ़ी ब्राज़ील पे छवि बहुत अच्छी थी। और बोल्सोनारो का दो बड़े चीज़ के ऊपर बोल्सोनारो पे क्रिटिसिज्म था। एक तो करप्शन की बहुत सारे बातें आई है और उनकी खास तौर से उनकी परिवार को लेके बहुत सारे सवाल है, उनको बेटे को लेके। पर उसके बाद जो आप कह रहे हैं कि कोरोना, जिसमें उनकी भूमिका बहुत ही नेगेटिव रही है, वो तो पहले ट्रंप की तरह कह रहे थे बड़ा फ्लू है, एक छोटा फ्लू है, इस तरह का ज़रूरत नहीं है।
और दूसरा कोरोना। जी, हम्म, कोई गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है।
और उसके बाद बड़े पैमाने जब मौतें हुई तो बोल्सोनारो के ऊपर काफ़ी इस पर अटैक भी था। और अगर लार्जर बड़े संदर्भ में देखें, ब्राज़ील के सिर्फ संदर्भ में नहीं, तो वहाँ पर जो अमेज़न फॉरेस्ट है उसको लेके बहुत सारे सवाल है कि वो अगर चला गया, काट दी जाती है, तो दुनिया पर और ख़ास तौर से दक्षिण अमेरिका पे बहुत बुरा असर पड़ेगा।
हम्म,
और बोल्सोनारो की नीति भी ये रहा कि अमेज़न फॉरेस्ट का काफ़ी सफाया होने का उन्होंने अनुमति दी थी, वो भी बड़े इंटरेस्ट जो पूंजीवादी इंटरेस्ट है उनके साथ मिलके, जिनकी वहाँ पर लॉगिंग वगैरह का लकड़ी के एक बहुत बड़ा कारोबार था।
जी
तो ये सब देखते हुए हमें लग रहा था कि शायद लूला काफ़ी वोटों से जीतेंगे।
हाँ, और पहले चरण में वैसे भी जो पहले राउंड का चुनाव हुआ उसमें क्लियर मेजोरिटी किसी को नहीं मिली थी, तब ये दोबारा तीस हाँ तीस तारीख को फिर दोबारा हुआ।
हाँ, वो रन ऑफ होता है उनके यहाँ, अगर 50 परसेंट के ज़्यादा किसी एक को नहीं मिलता है दोबारा वोट होता है, और जो लीडिंग दो कैंडिडेट्स हैं उनके बीच में होता है।
जी जी।
बट उस वक्त भी लग रहा था कि बोल्सोनारो काफ़ी पीछे रहेंगे और शायद लूला पहले चरण में निकल जाएंगे, वो नहीं हुआ। तो वो दे,
इसका मतलब बोल्सोनारो काफी मैनेज करने में सफल रहे।
देखो, बोल्सोनारो की बात इतनी नहीं है, जो राइट विंग फोर्सेस ब्राजील में है उनकी जो ध्रुवीकरण हुई है, जो लेफ्ट और राइट के बीच में ध्रुवीकरण हुई है, वो बरकरार है बोल्सोनारो के कैंडिडेसी के बावजूद। ये ये मुख्य चीज़ है। तो उस पर एक सेक्शन ऑफ जो क्रिश्चियन, नए क्रिश्चियन जो वहाँ पर एक उभार है, उसमें बोल्सोनारो उनके उनको वो समर्थन करते थे बोल्सोनारो को।
दरअसल जो वाम से घबराए हुए सेक्शन है, जिनको लग रहा था कि वाम अगर आ जाएंगे, लूला आ जाएंगे तो तमाम दूसरे तरह का।
नहीं, मैं ए, एक मिनट उस पर एक मिनट बाद जाए कि वहाँ पर कैथोलिक चर्च का भी प्रभाव था, जो कि राजनीतिक रूप से राइट विंग नहीं था, उसकी एक लिबरेशन थियोलॉजी का भी प्रभाव था। पर यहाँ पर जो नए चर्चेस, इवेंजेलिकल चर्चेस की जो ऑर्डर्स है, उन्होंने काफ़ी राइट विंग भूमिका प्ले किया है और करते हैं, और ये काफ़ी हद तक अमेरिकन इन्फ्लुएंस से प्रभावित है, ये आता है अमेरिका से। तो ये जो चीज़ें हैं काफ़ी बोल्सोनारो के पीछे ये लामबंद हुए, और जो बड़े पूंजी है ब्राज़ील की, वो लूला को एकदम ही नहीं चाहता, वो भी उस तरह थे।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि लूला को वोट कम क्यों मिले, प्रतिशत कम क्यों रहा?
हाँ, बावन परसेंट एक हिसाब से बहुत बड़ा मार्जिन नहीं है और नैरोली जीते हैं, ये भी सही है, बावन परसेंट इक्यावन परसेंट।
इक्यावन।
हाँ, इक्यावन परसेंट लगभग जो उनको मिला है, बहुत बड़ा मार्जिन नहीं है, सिर्फ दो पर लगभग दो percent margin, one point eight percent की मार्जिन है। लूला का हमें आशा था कि काफ़ी ज़्यादा बहुमत मिलेगी, क्यों नहीं मिला? अगर ये सवाल है तो ये मानना पड़ेगा जो उन पे करप्शन पे के नाम पे उन पर जो अटैक था, जिसके वजह से 2018 में चुनाव चुनावी प्रतिद्वंदी नहीं बन पाए, कैंडिडेट नहीं बन पाए, तो उसका असर एक मिडिल क्लास पर पड़ा है। हालांकि ये साबित हो गया कि जज मोरो जो इस करप्शन के खिलाफ अभियान चला रहे थे, वो पूरे मिले हुए थे, ऐसे सेक्शंस थे जिनका उद्देश्य ही था, निशाना ही यही था कि लूला के किसी ना किसी तरह से कैद किया जाए ताकि वो चुनाव लड़ ही ना पाए। तो वो चीज़ अब साबित हो गया है कि वो षड्यंत्र था, उसकी पूरे कच्चा चिट्ठा जिसे कहते हैं खुल गया, वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह मिल गए उसकी। इसके लिए ही भी उसका जो हायर जुडिशियरी है इस वर्डिक्ट को ओवरटर्न कर दिया, उसका पलट दिया। पर धब्बा लगना आसान है, बदनाम करना आसान है और ख़ास तौर से सोशल मीडिया वगैरह का जो भूमिका है इन सब चीज़ों में, उसका भी असर चुनाव में पड़ता है। कितना असर पड़ता, कैसे असर पड़ता, अभी भी उसको क्वांटिफाई करना वो मुश्किल होता है।
जी।
पर ज़रूर कि जो ओपिनियन पोल्स है और एक्चुअल वोटिंग है उसमें फ़र्क नज़र आ रहा है। तो इसका मत
हम्म तो छवि जो धूमिल की गई थी वो पूरी तरह से बेदाग नहीं साबित हो पाई या असर रहा होगा लोगों के दिमाग में।
हाँ, उसका असर लगा एक सेक्शन ऑफ मिडिल क्लास पे इसका असर असर रहा होगा कि बदनाम करना आसान है, बट वो चीज़ वापस लाना, क्योंकि जब लूला छोड़े थे प्रेसिडेंटशिप, उनकी सितारा बहुत अच्छा था, उनका पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा था, तो इसके बाद ये इतनी तकलीफ हुई बोल्सोनारो की जिसकी छवि काफ़ी ख़राब है, तो वो दर्शाता है कि जो सोशल मीडिया का भूमिका होता है वो है, और ख़ास तौर से छवि खराब करने के लिए, बदनाम करने के लिए, उसमें एक इफेक्टिव रोल प्ले करता है।
जी। जी। हम्म। जी। जी।
और जो जुडिशियरी का रोल रहा, एक सेक्शन ऑफ जुडिशियरी का जो रोल रहा है, जिसके वजह से उनको कारावास भी भोगना पड़ा,
चुनाव चुनाव हाँ, जेल में भी रहे और चुनाव भी नहीं लड़ पाए।
तो उस उस उसका एक असर मुझे लगता है लूला की पॉपुलैरिटी पे रहा है।
जी।
हालांकि इसमें कोई दोरा नहीं है, लेफ्ट के लिए सबसे उपयोगी उपयोगी और सबसे पॉपुलर कैंडिडेट लूला ही है।
लूला ही थे। अब जब लूला जीत गए हैं तो हमें जो पूरा लातिन अमेरिका का नक्शा हमें दिखाई दे रहा है उसमें छह अहम देश वाम प्रगतिशील खेमे के साथ हैं, Colombia, Bolivia, Venezuela, Chile, Argentina और अब ब्राजील। तो ये जो लातिन अमेरिका है इसकी राजनीति में कितना असर पड़ेगा? क्योंकि लूला जब सत्ता से बाहर हुए थे तब भी उनका कद बहुत प्रभावशाली था, पूरे लातिन अमेरिकी राजनीति को पर उनका असर पड़ता था, उनको लोग सुनते थे, एक बहुत अहम नेता थे लातिन अमेरिका के वो।
हाँ, अब हमने छह देश तो साउथ अमेरिका की है, अगर मेक्सिको को गिने तो आपका सेंट्रल अमेरिका, तो सात देशों की इस तरह की भूमिका है जो मूलतः अमेरिकन दो क्या कह सकते हैं हेजेमनी, उसको लैटिन अमेरिका में स्वीकार नहीं करता कमोबेश।
जी।
इसमें ब्राज़ील शायद लूला के नेतृत्व में सबसे आगे बढ़ जाएगा, देखना पड़ेगा। बोलिविया की रोल क्या है हमें मालूम है, और वेनेजुएला बहुत दिन से तो अमेरिका के खिलाफ संघर्ष कर ही रहा है। तो ये उनको एक बल मिलता है कि हम अमेरिका से एक अलग आर्थिक व्यवस्था बना सकते हैं, एक दूसरे से ट्रेड करके, एक दूसरे के सहायता से हम अमेरिका के जो हेजेमनी है लैटिन अमेरिका, इसको हम नकार सकते हैं। ये अमेरिका के लिए अच्छा है बुरा है अलग बात है, क्योंकि अमेरिका को जो पूरा इस ट्वेंटियथ सेंचुरी इसी में गुजरा है, किस देश की, ख़ास तौर से लैटिन अमेरिका में किस देश को गिरा प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट को गिराना है, किसको लाना है,
गिराया है, कैसे कू किया जाए, कैसे सत्ता परिवर्तन किया जाए, वो सब देखा है हमने।
उसका अभी भी हेटी में उसी का अभी भी नक्शा चल रहा है, ठीक है ना।
जी।
तो ये जो चीज़ें हैं ये एक्चुअली ब्राज़ील की काफ़ी भूमिका रही और साथ साथ ह्यूगो शावेज की बहुत बड़ी भूमिका रही इन चीज़ों से बाहर आने की कोशिश करना, लैटिन अमेरिका के अमेरिकन देशों को इकट्ठा करके। तो ये जो कोशिश है मेरे ख्याल से लूला आने से, क्योंकि उनकी इंटरनेशनल छवि बहुत अच्छी है, उनकी अभी भी पहचान लोगों में है और इज्जत है लोगों की, क्योंकि उन्होंने पहले ब्रिक्स, इप्सा इन सब जगहों पे जो भूमिका प्ले किया था, तो इसके लिए लैटिन अमेरिका का इकोनॉमिक जो स्ट्रगल है वो किस रास्ते में जाएगा, मेरे ख्याल से लूला का एक बहुत बड़ा भूमिका उसमें हो सकता है।
जी। जी, इसी से जुड़ा जो आखिरी सवाल है जिस पे मैं आपकी छोटी टिप्पणी चाहूंगी कि Brazil, ब्रिक्स, Ukraine युद्ध, इसमें लूला का जो रोल होगा, क्योंकि Ukraine युद्ध भी चल रहा है, हम सब ने देखा है कि ब्रिक्स में अभी तक बोल्सोनारो क्या कर रहे थे, किस तरह से युद्ध के पक्ष में माहौल बनाया गया था, क्या इस पर, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय छवि के तौर पर लूला किस तरह से अपनी दावेदारी पेश करेंगे और Ukraine युद्ध के पक्ष में अमेरिका और नेटो के साथ जो देश गए हुए हैं वहां कुछ हस्तक्षेप कर पाएंगे लूला क्या?
देखिए, पहली बात तो कि ब्राज़ील उस हस्तक्षेप में गया नहीं है कि जो Ukraine में एकदम अमेरिका परस्त था, उसके साथ बोल्सोनारो होने के बावजूद, जबकि बोल्सोनारो राइट विंग सरकार हेड करता था, पर उस तरह से नहीं गया क्योंकि ब्राज़ील की आर्थिक स्वार्थ जो है चीन और रूस से भी जुड़ा हुआ है, इसीलिए वो नहीं चाहता कि हमारी अस्तित्व एकदम अमेरिका के हाथ में सौंप दे।
के हाँ, साथ खड़ा हो जाए।
पर ब्राज़ील की लूला की जो भूमिका रही वो ब्रिक्स में और ख़ास तौर से डब्ल्यूटीओ में काफ़ी अहमियत रखता है। डब्ल्यूटीओ तो लगता है कि अमेरिका ने ख़त्म ही कर दिया, क्योंकि उनका जो सैंक्शंस इस वक्त है वो डब्ल्यूटीओ के साथ मिलता नहीं है,
हम्म। जो विश्व व्यापार संगठन का पूरा सैंक्शन है।
जो ढांचा है उससे मिलता नहीं है। तो सैंक्शंस पे जब आए आप देखेंगे डब्ल्यूटीओ की बात ही ख़त्म होगी, तो वो तो डब्ल्यूटीओ का लगता है कि उसका रोल अमेरिका के दृष्टिकोण में है नहीं।
जी।
पर ब्रिक्स क्या रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि आर्थिक रूप में चीन, Russia, ब्राज़ील, इंडिया बड़े इकोनॉमीज है, तो ये अगर कहें कि सैंक्शंस जिस तरह से किया जा रहा है ये गलत है, तो एक अलग आर्थिक ढांचा दुनिया की बन, बनना चाहिए, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के द्वारा संचालित नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये भी पूरी तरह से अमेरिका के इशारे पे चलता है। उसकी तो वोटिंग भी अंदरूनी यही है कि अमेरिका का उसमें बहुत बड़ा अधिकार है इन सब चीज़ों पे, तो उससे अलग कुछ किया जाए।
जी।
इस पर ब्रिक्स की एक अहम भूमिका हो सकती है। क्या लूला उसको प्ले कर पाएंगे? क्योंकि रूस या चीन के लिए प्ले करना संभव नहीं है, उनकी टक्कर सीधा अमेरिका के साथ है।
अमेरिका से है,
तो इसीलिए करीब क्वाजाई न्यूट्रल रोल क्या लूला प्ले कर सकते हैं? और जो बात पहले भी आ चुकी है, क्या लूला बीच बचाव कर सकते हैं Russia और अमेरिका के बीच में Ukraine को लेके, क्योंकि टक्कर सख्त ज़रूरत है, क्योंकि टक्कर सीधा साधा नेटो वर्सेस Russia है, अमेरिका वर्सेस Russia है।
जिसकी सख्त जरूरत है।
Ukraine तो युद्ध क्षेत्र है और जो कहते हैं नेटो लड़ाई लड़ रहा है टू द लास्ट यूक्रेनियन, ठीक है ना।
जी जी जी।
तो Ukraine के लिए नहीं, Ukraine को इसमें डाला हुआ है उन्होंने, दांव पे लगाया हुआ है कि उनका उद्देश्य है रूस को नीचे करना, रूस को परास्त करना
तो ऐसे में ऐसे में लूला की मध्यस्थता की भूमिका हो सकती है।
हो सकती है।
शायद इसका इंतज़ार एक बड़े हिस्से को है कि वो इस भूमिका में उतरे और हमें भी देखने को मिले। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि लूला की जो जीत है ब्राजील में, वह एक कद्दावर नेता की अंतर्राष्ट्रीय मंच पर वापसी है और एक ऐसे समय वापसी है जिस समय इस तरह के नेता की सख्त ज़रूरत महसूस की जा रही थी कि जिस समय देश और दुनिया बिल्कुल बटी हुई है, बीच में संवाद स्थापित करने की भूमिका लूला निभा पाएंगे या नहीं निभा पाएंगे, यह एक बड़ा सवाल है। लेकिन फिलहाल ब्राजील परिवर्तन की तरफ बढ़ चुका है। शुक्रिया।